नमस्कार दोस्तों, YouTube चैनल Sahitya Adhyayan पर आपका स्वागत है और आज हम सबसे इम्पोर्टेंट बात करने वाले हैं। देखिए, शहर प्रतिनिधि भोपाल एक न्यूज़, भोपाल से एक न्यूज़पेपर जो आता है उसमें खबर छपी है जो आपकी 10वीं 12वीं की परीक्षाएँ जो हैं कब से होनी है, इसके लिए इम्पोर्टेंट डेट है। मैं आपको बता देता हूँ कि कब से आपकी परीक्षाएँ होने वाली हैं बोर्ड की। तो यहाँ पर मैं आपके सामने न्यूज़पेपर रख रहा हूँ। 10वीं 12वीं की 12वीं की 15 अप्रैल के बाद होंगी वार्षिक परीक्षाएँ। तो लिखा क्या है समाचार मैं आपको थोड़ा सा पढ़ के बता देता हूँ। शहर प्रतिनिधि भोपाल, मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल की हर साल मार्च के पहले सप्ताह में शुरू होने वाली 10वीं 12वीं की परीक्षा इस बार कोरोना के चलते लेट होगी। वार्षिक परीक्षा 15 अप्रैल के बाद होने की संभावना है, है ना। देखिए बगल में भी आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कोरोना के चलते डेढ़ महीने लेट होगी वार्षिक परीक्षा, और ये 10वीं और 12वीं दोनों के लिए है, है ना। मतलब क्या लिखा है कि 15 अप्रैल के बाद होगी। आगे लिखा है मुख्यमंत्री ने 3 दिन पहले स्कूल शिक्षा विभाग की समीक्षा बैठक ली थी, जिसमें 10वीं 12वीं की नियमित कक्षाएं शुरू करने के लिए निर्देश दिए गए थे। साथ ही दोनों कक्षाओं की परीक्षा नियत समय पर कराने के लिए कहा गया है। आगे लिखा है, देखिए मैं नीचे का दिखाता हूँ। आगे लिखा है कि इसके विपरीत माध्यमिक शिक्षा मंडल बोर्ड परीक्षा की तैयारी को लेकर पहले चरण पर है। कोरोना के चलते अब तक मंडल सभी जिले के परीक्षा केंद्रों का निर्धारण नहीं कर पाया है। साथ ही अब तक विद्यार्थियों को परीक्षा की तैयारी के लिए ब्लूप्रिंट भी अपलोड नहीं किए गए। अभी तक ब्लूप्रिंट नहीं आए हैं। आप देख सकते हो परीक्षा अध्ययन भी जारी हुई है तो वो बिना ब्लूप्रिंट के हुई है। अब आप खुद ही समझ सकते हैं कि जब ब्लूप्रिंट अभी तक नहीं आए हैं तो फिर परीक्षा कितनी लेट हो सकती है ना। आगे लिखा है कि ब्लूप्रिंट भी अभी तक अपलोड नहीं किए गए हैं। हर साल नवंबर के अंत तक परीक्षा की समय सारिणी जारी हो जाती थी। नवंबर के अंत तक परीक्षा की टाइम टेबल, समय सारिणी यानी टाइम टेबल आ जाता था। इस बार दिसंबर आ चुका है लेकिन अभी तक टाइम टेबल नहीं आया है। लेकिन इस बार दिसंबर का पहला सप्ताह बीतने के बाद भी समय सारिणी तय नहीं हो पाई है। आगे लिखा है साथ ही प्रश्न बैंक भी तैयार नहीं हो पाए। हर साल 10वीं व 12वीं के 177 विषयों के प्रश्न बैंक तैयार होते थे, लेकिन अब तक सिर्फ 17 विषयों के प्रश्न बैंक तैयार हुए हैं। इस कारण इस बार 10वीं व 12वीं की बोर्ड परीक्षाएं करीब डेढ़ माह की देरी से होने की संभावना है। वहीं ब्लूप्रिंट को लेकर लोक शिक्षण संचालनालय डीपीआई ने मंडल को पत्र भी लिखा है। डीपीआई ने लिखा है कि हर साल अक्टूबर या नवंबर तक मंडल ब्लूप्रिंट अपलोड कर देता था, लेकिन इस बार अब तक नहीं किया गया है। इस संबंध में 2 दिसंबर को मॉडरेटर समिति की बैठक में अध्यक्ष राधेश्याम जुलानिया ने भी बोर्ड परीक्षा अप्रैल या मई में कराने की संभावना व्यक्त कर चुके हैं। इससे पहले भी बैठक में जो अध्यक्ष हैं, उन्होंने भी जो है राधेश्याम जुलानिया जी, उन्होंने भी ये कहा है कि अप्रैल या मई में परीक्षाएँ हो पाएँगी, ये वो संभावना व्यक्त कर चुके हैं। तो इस प्रकार हम जान ही सकते हैं कि अप्रैल से पहले ये परीक्षा नहीं होनी, जहाँ तक संभावना है पंद्रह अप्रैल के बाद होने की। अब ज़रा देख लेते हैं, परीक्षा केंद्रों की सूची नहीं पहुँची, ये भी लिखा है। कोरोना काल के कारण इस बार मंडल हर जिले में दस फीसदी परीक्षा केंद्र बढ़ाने के लिए कलेक्टर्स को पत्र भी लिखा है। अब तक मंडल के पास परीक्षा केंद्रों की सूची भी नहीं पहुँच पाई है। मंडल के अधिकारी ने बताया कि जनवरी में परीक्षा समिति की बैठक होगी, इसके बाद समय सारिणी तय होगा, यानी जनवरी में तय होगा, दिसंबर तक तो अभी तय नहीं हुआ है, जनवरी में तय होगा कि परीक्षा की समय सारिणी के बारे में। मतलब ये निर्धारित है, अभी आप चिंता ना करें, दिसंबर तक कुछ तय नहीं होने वाला, जनवरी में तय होने की संभावना है और अप्रैल में परीक्षा की संभावना है। लिखा है प्रश्न बैंक और अन्य व्यवस्था करने में समय लगेगा, अभी तक कुछ भी नहीं बना है तो समय तो लगेगा सब चीज़ें बनने में। आगे लिखा है नवमीं व ग्यारहवीं की परीक्षा देरी से होने की संभावना है, तो नौवीं और ग्यारहवीं के स्टूडेंट्स भी जान लें, ये लिखा है डीपीआई नौवीं व ग्यारहवीं की परीक्षा आयोजित कराता है। कोरोना काल के कारण स्कूल खुले नहीं, इस कारण अभी तक कोर्स भी पूरा नहीं हो पाया है। इस बार नौवीं व ग्यारहवीं की वार्षिक परीक्षा में भी देरी हो सकती है। हर साल फरवरी में वार्षिक परीक्षा होती थी। तो इस प्रकार से यहाँ पर पूरी न्यूज़ है, तो आप लोग जान सकते हैं कि आपकी परीक्षा जो है अप्रैल में होंगी। कृपया चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, आगे इसी प्रकार से आपको जानकारी और परीक्षा के उपयोगी जो है सामग्री मिलती रहेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद।